देश के पश्चिमी प्रांत गुजरात में पिछले साल के मुकाबले वर्तमान मार्केटिंग सीजन के दौरान अधिकांश अनाजी एवं दलहनी फसलों के उत्पादन में गिरावट आने की आशंका है, जिसमें चावल, मक्का, उड़द एवं मूंग आदि शामिल हैं। दूसरी ओर वहां ज्वार, बाजरा, अरहर, तुवर एवं चना के उत्पादन में बढ़ोतरी होने की संभावना है। राज्य कृषि विभाग के दूसरे अग्रिम अनुमान के अनुसार गुजरात में दो हज़ार बाईस से तेईस सीजन की तुलना में दो हज़ार तेईस से चौबीस के मौजूदा मार्केटिंग सीजन खरीफ प्लस रबी के दौरान चावल का उत्पादन तेईस दशमलव नौ छह लाख टन से घटकर घटकर बीस दशमलव सात दो लाख टन, गेहूं का उत्पादन इकतालीस दशमलव शून्य तीन लाख टन से गिरकर अड़तीस दशमलव चार शून्य लाख टन तथा मक्का का उत्पादन आठ दशमलव पाँच सात लाख टन से फिसलकर आठ दशमलव चार दो लाख टन पर सिमट जाने की संभावना है। दूसरी ओर इसी अवधि में वहां ज्वार का उत्पादन छियालीस हजार टन से सुधरकर पैंसठ हजार टन तथा बाजरा का उत्पादन बारह दशमलव नौ तीन लाख टन से उछलकर सत्रह दशमलव आठ छह लाख टन पर पहुंच जाने की उम्मीद है। दलहनी फसलों में उड़द का उत्पादन पिछले सीजन के चौरासी हजार टन से गिरकर इस बार उनचास हजार टन तथा मूंग का उत्पादन एक दशमलव एक दो लाख टन से घटकर चौंसठ हजार टन रह जाने की संभावना व्यक्त की गई है। लेकिन इसके विपरीत वहां तुवर का उत्पादन दो दशमलव आठ तीन लाख टन से बढ़कर तीन दशमलव तीन आठ लाख टन, चना का उत्पादन बारह दशमलव नौ आठ लाख टन से सुधरकर तेरह दशमलव दो तीन लाख टन एवं मोट का उत्पादन आठ हजार टन से बढ़कर बारह हजार टन पर पहुंचने का अनुमान लगाया गया है। गुजरात में खरीफ कालीन फसलों की कटाई तैयारी एवं रबी कालीन फसलों की बिजाई बुआई लगभग समाप्त हो चुकी है। वहां खरीफ एवं मुख्यतः रबी सीजन के अलावा सीजन का हिस्सा माना जाता है। मौसम की हालत पूरी तरह अनुकूल नहीं होने से इस बार गुजरात में कुछ महत्वपूर्ण फसलों की उपज दर में गिरावट आने की संभावना व्यक्त की गई है। Bureau report, Market Times T V.